कॉंग्रेस पार्टी के नेता राहुल गांधी आज अमेरिका यात्रा के लिए रवाना होंगे राहुल गांधी स्टेंफोर्ड विश्विद्याले के एक कारिक्रम में भाग लेंगे और 30 मई तक भारती प्रवासियों से भी मिलेंगे महीं जून की शुरुगात में राहुल गांधी स्टेंफोर्ड वाशिंग्टन डीसी और नियू यॉर्क में कई कारिक्रमों में भाग लेंगे इस दोराम राहुल विश्विद्यालेयों, उद्यमियों, नागरिक समाच, व्यापार और मीडिया के तमाम लोगों से मुलाकात और चर्चा करेंगे राहुल सेन फ्रंसिस्को और नियू यॉर्क में भारती प्रवासियों को भी संबोधित करेंगे इंडियन और सीज कॉंग्रेस के कारे करता अमेरिका में राहुल गांधी के भव स्वागत की यूजना बना रहे हैं अभी से वहाँ पर राहुल गांधी के स्वागत की तयारियां शुरू हो गई राहुल गांधी की यात्रा का उद्देश अलग-अलग लोगों संस्थानों और मीडिया के साथ जुड़ना और बातचीत करना है इस लिस्ट में भारती मूल के लोग भी शामिल है क्योंकि अमेरिका और अन्य देशों में भारती लोगों की संख्या दिन वदिन बढ़ती जा रही इंडियन वर्चीज कॉंग्रेस की उपाद्धेक्ष जॉर्ज अप्राहिम ने कहा है कि मुझे आशा है कि रहूल गांधी की यात्रा भारती डैस्पोरा को लोगतंत और स्वतंतरदा की नई उर्जा प्रदान करेगी आपको बता दें कि इससे पहले इस साल मार्च में राहूल गांधी का लंदन दौरा काफी सुर्खियों में रहा था Cambridge University में भारत सरकार की आलोचना और देश में लोगतंतर पर खत्रे का जिक्र करने के बाद राहूल गांधी बीजेपी के निशाने पर आ गए थी Cambridge University में बोलते हूए राहूल गांधी ने कहा था कि हर कोई जानता है और ये काफी सुर्खियों में है कि भारती लोगतंतर दबाव में और इस पर हमला हो रहा है मैं विपक्ष का नेता हूँ हम उस विपक्षी जगा को खोज रहे हैं अब जब रहूल अमेरिका में बोलेंगे तो देखना होगा क्या इस बार पीजेपी फिर एक बार रहूल गांधी को मुद्दा बनाती है या नहीं